हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लेकर आ गए हैं आपके पास MechanicalPropertiesoffluids का नेक्स्ट लेक्चर। तो स्टूडेंट्स आज हम एक बिल्कुल अलग सा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो कि आपके NEET, JEE mains and advance exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक आपके बोर्ड में नहीं पूछा जाता है, तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। टॉपिक का नाम क्या है? Difference in the water level in the two tanks. जैसे कि मान लीजिए आपके पास दो टैंक्स दे रखे हैं, टैंक वन एंड टैंक टू, और हमें ये पता करना है कि दोनों में जो आपके पास है डिफरेंस कितना है इनके लेवल के बीच में, ठीक है, इनका जो लेवल है उसके बीच में कितना डिफरेंस है। तो इसका जो क्वेश्चन है वो आपको आपकी स्क्रीन पे सामने नजर आ रहा होगा। देखिए आपको जो डायग्राम दिख रही है एज इट इज डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाई हुई है। तो हमें यहाँ पे चेक करना है difference in the water level, जो भी आपके पास डिफरेंस है वाटर लेवल में वो कितना है इन दोनों टैंक्स के अंदर। यहाँ पे आपके पास ये हाइट दे रखी है 40 सेंटीमीटर और आपके पास ये जो अंदर इसके अंदर जो लिक्विड फिल किया गया है ये वाला लिक्विड जो है इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 0.9 दे रखी है। यहाँ पे जो ये वाटर है उसको मैंने स्ट्रेट लाइंस यहाँ बना के डिनोट किया और जो लिक्विड है जो अलग है उसको मैंने एक सर्कुलर शेप देकर दोनों में डिफ्रेंशिएट करके थोड़ा सा आपको आइडिया दे दिया है। तो क्वेश्चन आपके सामने है और चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। तो जैसे हम पिछले अपनी क्लासेस में हम अपने क्वेश्चंस को मैनोमेट्रिक इक्वेशन लगा के सॉल्व कर रहे थे, वैसे ही इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो मैनोमीटर को मैंने डिटेल में पाइजोमीटर क्या होता है, यूट्यूब मैनोमीटर, वो हम पिछले लेक्चर्स में कवर कर चुके हैं। अगर किसी बच्चे ने वो नहीं पढ़ा है तो पहले पिछले लेक्चर्स को जाके एक बार देख लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या तरीका होगा। सबसे पहले आप इनमें से अपने पास जो दो टैंक्स हैं उनको देखिए ध्यान से, और जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर मैं इस वाले टैंक को देखूं तो मुझे क्या करना है, मैनोमेट्रिक इक्वेशन लगानी स्टार्ट करनी है। तो सबसे पहले इस वाटर, इस टैंक में जो वाटर है उसका जो अपर लेवल है वहां पे आपको पता है ऊपर की तरफ से एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा होगा, that should be your P A. Upper side से जो है एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा होगा, that should be P A. और अगर बेटा यहाँ पे आपको ये रेफरेंस लाइन दिख रही होगी, अगर ये देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन में दी हुई है आपको रेफरेंस लाइन, ठीक है, एज इट इज डायग्राम बनाई है। तो <clears throat> यहाँ से लेकर अगर यही रेफरेंस लाइन को मैं आगे बढ़ा दूं इस पॉइंट तक इस तरीके से, तो मान लेते हैं कि अगर मेरे पास ये वाली हाइट जो है वो एच वन हाइट है। कितनी हाइट है बेटा? एच वन हाइट है। तो बेटा आपको पता है, देखो यहाँ पे जो आपके पास वाटर है, लेकिन यहाँ पे इसी लेवल पे अगर मैं इसी रेफरेंस लाइन को आगे बढ़ा दूं इस तरीके से, तो बेटा इसी रेफरेंस लाइन को आगे बढ़ाने पर मैं अगर इस पॉइंट पर प्रेशर चेक करूं तो क्या इस पॉइंट का प्रेशर इस वाले जो आपके पास इसके अंदर जो फ्लूइड है उसके बराबर होगा कि नहीं होगा, इसको हम देखेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, मेरे को इस पॉइंट का प्रेशर जो है वो चेक करना है। तो इस पॉइंट पर प्रेशर कितना होगा आपका, इतने सारे लिक्विड कॉलम की वजह से, so that should be your rho g H one. अच्छा, अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इस वाटर की डेंसिटी भी माननी पड़ेगी। तो मान लीजिए इसकी डेंसिटी है रो, और मान लीजिए जो इसके अंदर आपने जो लिक्विड फिल किया है इसकी डेंसिटी मान लीजिए आप रो वन, क्योंकि दोनों की डेंसिटी आपको अलग से बतानी पड़ेगी। So now we are going to apply मैनोमेट्रिक इक्वेशन। तो अब हम इसमें मैनोमेट्रिक इक्वेशन लगाएंगे और इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो मैनोमेट्रिक इक्वेशन लगाने से क्या करेंगे, सबसे पहले आपके पास पता है कौन सा प्रेशर आपके पास आ रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आ रहा है। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपके पास क्या हो जाएगा बेटा, P A. So you should write P A. यहाँ से आपके पास manometric pressure, sorry atmospheric pressure कितना आ गया, पी ए, और यहाँ पे प्रेशर कितना हो जाएगा आपके पास, rho G H one, rho G H one. नीचे की तरफ आ रहे हो, अगर आप नीचे की तरफ किसी हाइट से नीचे की तरफ आते हो तो ऑब्वियसली प्रेशर आप क्या लेते हो, पॉजिटिव लेते हो। ये साइन कन्वेंशन है जो कि हम मानकर चलते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं उसी क्वेश्चन को यहाँ लिख देता हूँ। देखो इक्वेशन क्या लिखी हमने, P A plus rho G H one, ठीक है। वहां जगह नहीं होगी तो मैं इस इक्वेशन को यहाँ लिख रहा हूँ, P A plus rho G H one. अब ये वाला प्रेशर जो है इस तरफ को आइएगा तो यहाँ पे अगर हम ये वाला प्रेशर इस वाले प्रेशर के बराबर है, अगर यहाँ पे भी वाटर है आपके पास, देखो ये वाला प्रेशर अगर इसके यहाँ पे इस तरफ चलेंगे तो ये वाला प्रेशर इसके बराबर, तो मतलब यहाँ पे वाटर होगा, ठीक है ना। तो वाटर है तो इसलिए ये वाला प्रेशर बराबर। अब यहाँ से अगर मैं इस रेफरेंस लेवल को देखूँ, इस लेवल को मैं देखूं तो अगर मैं इसको आगे की तरफ ऐसे बढ़ा दूं तो बेटा अगर आपके पास ये हाइट एच वन है तो बेटा ये हाइट कितनी होगी, ये हाइट आपको दे रखी है। देखो अगर ये 40 है तो that should also be your 40, तो बेटा ये भी कितना हो जाएगा आपके पास, 40 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से यहाँ पहुँचे। अब यहाँ से ऊपर जाते हुए अगर हम कभी भी प्रेशर लेते हैं ऊपर की तरफ तो वो आपके पास कैसा आता है, वो pressure, that pressure should be negative. तो मतलब हम यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस ऑफ, बेटा अब आप डेंसिटी किसकी लोगे, अब आप डेंसिटी लोगे रो वन वाली, क्योंकि आपके पास फ्लूइड चेंज हो रहा है तो आप लिखोगे रो वन और ऊपर की तरफ आप लिखोगे जी एंड then your 40। तो 40 मैं यहाँ लिखूँ या मैं इसको आगे लिख दूँ, बात एक ही है। तो हम लिख देंगे माइनस फोर्टी, रो वन जी, तो आपका रो जी एच बन गया यहाँ से। तो ये आपके पास इक्वेशन आ गई। अच्छा, उसके बाद हम इस पॉइंट पर जब पहुंचे हैं बेटा, तो इस पॉइंट का जो प्रेशर होगा बेटा ऑब्वियसली वो सामने आ जाइए इस तरफ को, इस पॉइंट, पॉइंट के प्रेशर के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ ले लो, यहाँ प्रेशर निकालो, यहाँ निकालो, बात एक ही है, क्योंकि फ्लूइड दोनों में सेम है, सेम फ्लूइड वाले केस में प्रेशर सेम होता है। अब अगर बेटा मैं यहाँ से इस वाले पॉइंट से नीचे की तरफ यहाँ आऊँ, इस वाले पॉइंट से अगर मैं नीचे की तरफ यहाँ आऊँ तो बेटा यहाँ वाला प्रेशर कितना हो जाएगा आपका, तो बेटा यहाँ वाला जो आपका प्रेशर है वो नीचे की तरफ आने पर वो प्रेशर कितना होगा। तो अब आपके पास कौन सा फ्लूइड है इस कॉलम के अंदर, आपके पास वाटर है, तो वाटर वाले केस में आप डेंसिटी ले लोगे यहाँ पे रो, क्योंकि हमने डेंसिटी वाटर की मानी है रो। तो नीचे की तरफ आते हुए प्रेशर आपका बढ़ता है। So now you should write plus में, uh, you will write, uh, 40 forty and then your density is rho and then you will write g, तो प्लस फोर्टी रो जी, ठीक है। तो P A plus rho G H one minus forty rho one G plus forty rho G. अब चलिए, अब अगर मैं इसी पॉइंट को यहाँ से देखूं और ये मेरे पास वाटर है, तो अगर ये मेरे पास वाटर होगा तो इस तरफ भी मेरे पास क्या है बेटा, वाटर ही है। तो इस रेफरेंस लाइन को अगर मैं आगे बढ़ा दूं इस तरफ से, तो बेटा यहाँ वाला प्रेशर जो होगा वो क्या होगा, और अगर ऊपर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है तो वो क्या होगा, ठीक है। अब आपको इतनी बात पता है कि सेम फ्लूइड है, यहाँ पे पूरा जो फ्लूइड है वो सेम भरा हुआ है, तो मतलब ये वाला जो प्रेशर होगा वो इस वाले प्रेशर के बेटा क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। This pressure must be equal to that pressure, ठीक है। बात समझ आ रही है ना आपको। देखो ये वाला प्रेशर इस वाले प्रेशर के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो हम यहाँ से इक्वल टू साइन लगाकर लिख सकते हैं बेटा, इक्वल टू साइन लगाकर हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, देखो हम इस वाले प्रेशर को निकाल लें, ये वाला प्रेशर कितना होगा, आ, आप मान लीजिए कि ये आपके पास जो हाइट है वो एच वन थी, तो this height should be H two, इसको आप एच टू मान सकते हैं। तो ये वाला एच टू हाइट वाला प्रेशर कितना हो जाएगा आपके पास, that should be your rho G H two, rho G H two, और ऊपर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी लग रहा है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना हो जाएगा आपके पास बेटा, that should be your P A, that should be your P A. तो मैंने यहाँ पे एक चीज़ देखो, हमने यहाँ पे इक्वल टू साइन क्यों लगाया, पहले ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि देखो बेटा जैसे कि आप सब जानते हो कि जब मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचा हूँ तो मुझे इस पॉइंट का जो प्रेशर जब मैंने निकाला तो वो प्रेशर मेरे पास क्या आया, वो प्रेशर मेरे पास कौन सा आया, ये प्रेशर मेरे पास आया है एब्सोल्यूट प्रेशर आया है बेटा। कौन सा आया, एब्सोल्यूट प्रेशर, मतलब इसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर और प्लस योर गॉज प्रेशर दोनों इंक्लूडेड है, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक जब हम आए, इस पॉइंट से लेकर जब मैं इस पॉइंट तक आया बेटा, इस पॉइंट तक आया, तो मैंने वो सारा का सारा जो प्रेशर है वो मैंने ये लिखा है, ठीक है, वो मैंने ये लिखा है, और इसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी इंक्लूडेड है। So this is your atmospheric pressure and this is your pressure because of this column. ये पूरे इतने से इतने पार्ट का जो प्रेशर है वो ये है, और प्लस पी ए जो है आपका ये है। यहाँ पर आकर मैंने इस प्रेशर को, क्योंकि यहाँ वाला फ्लूइड जो था वो सेम था, तो मैंने इस प्रेशर को इस प्रेशर की वैल्यू के बराबर यहाँ पे कर दिया है, ठीक है। अब, अब हम क्या करेंगे, देखो पी ए से पी ए दोनों तरफ आ रहा है, तो पी ए से पी ए आपके पास कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आपके पास क्या क्या वैल्यूज बची हैं, जो वैल्यूज बची हैं उसे लिख लेते हैं हम। तो देखिए आपके पास यहाँ पे क्या बचा है, रो जी एच वन है, और यहाँ पे भी रो, रो वन जी है, यहाँ पे रो जी है, और उधर रो जी एच टू है। अगर इस रो जी एच वन को हम उस तरफ ले जाएं तो आपको क्या मिलेगा, then you will get value rho g H two minus rho g H one, ठीक है, ये उस तरफ चलेगी वैल्यू, और आपके पास जो ये दोनों वैल्यूज हैं उसको हम एक तरफ ही रख देते हैं, ठीक है। तो इक्वल टू के इस तरफ आपके पास क्या बचेगा, माइनस के फोर्टी, या आप ऐसे लिख सकते हो forty rho g minus forty rho one g, Minus forty rho one g. अब जो आपके पास यहाँ से रो वन वैल्यू है बेटा, ये आपके पास किसकी डेंसिटी है, इस लिक्विड की डेंसिटी जिसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको दे रखी है। तो बेटा अगर आपको पता है कि जो स्पेसिफिक ग्रेविटी आपके पास होती है वो क्या होती है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड, जो भी लिक्विड है उसकी density upon density of water at 4 degree Celsius, so this is your density of water. तो अगर मुझे यहाँ से बेटा रो वन की वैल्यू निकालनी हो तो क्या आप रो वन को स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है आपके पास उसके बराबर कर सकते हो? भाई स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी है, 0.9, तो आप लिख सकते हो 0.9 इंटू ये ऊपर वैल्यू चली जाएगी तो इंटू हो जाएगा रो, यानी कि रो वन की वैल्यू आप यहाँ से निकाल सकते हो 0.9 रो, 0.9 रो। ठीक है, क्लियर इतनी बात आपको? ठीक है, चलिए जी अब आगे बढ़ते हैं और आगे चेक करते हैं इसको ज़रा। तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से आपके पास जो वैल्यू आ रही है वो देखिए क्या आएगी। अगर मैं यहाँ से रो जी की वैल्यू जो है वो कॉमन ले लूँ तो बेटा अंदर क्या बचेगा आपके पास, H two minus H one बचेगा। क्लियर है बात। और यहाँ पे अगर मैं <clears throat> देख रहा हूँ कि मेरे पास 40, ये जो वाली जो रो वैल्यू, रो वन वैल्यू जो है वो 0.9 वैल्यू आप निकाल चुके हो, तो यहाँ से आ जाएगा 40 rho g minus 40 into rho one की वैल्यू कितनी है बेटा, 0.9 रो इंटू जी। बेटा 40 इंटू 0.9 अगर आप सॉल्व करोगे, 40 इंटू 0.9 आप सॉल्व करोगे तो नाइन बाई टेन आ जाएगा बेटा, ये कट जाएगा और नाइन फोर जो थर्टी सिक्स आ जाएगा। Then you will get 40 rho g minus your, minus your nine four जा thirty six, thirty six rho g, 40 rho g minus 36 rho g, and your rho g should be, uh, H2 minus H1. So what will you get? You will get rho g से रो जी बेटा कैंसिल हो गया, यहाँ से रो जी से रो जी कैंसिल हो गया। So you will get H2 minus H1, H2 minus H1 is equals to your 4 centimeter. तो बेटा this is your final answer कि H two minus H one मतलब आपने दोनों की जो H two minus H one था, जो वाटर लेवल में डिफरेंस था बेटा, क्योंकि देखो इसका जो वाटर का लेवल है वो थोड़ा ऊपर जा रहा है, इसका वाटर का लेवल थोड़ा नीचे है, तो दोनों का डिफरेंस आपके पास क्या आ जाएगा 4 centimetre. So this is your final answer. So this is the basic approach that how to solve this question. तो आपने क्या किया, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। आपने यहाँ से प्रेशर कैलकुलेट करना स्टार्ट किया, मैनोमेट्रिक की क्वेश्चन लिखी, पहले प्रेशर लगा पी ए, फिर आप नीचे की तरफ आए, इस पॉइंट का प्रेशर निकाला, इस पॉइंट पे प्रेशर आपने निकाला तो यहाँ का प्रेशर आपने लिखा ये वाला, ठीक है। फिर आपने क्या किया, आप यहाँ से इस पॉइंट से बेटा जब आप इस पॉइंट तक आओगे, देखो ये वाला प्रेशर तो हम निग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले कहा था कि जब भी कोई यू ट्यूब हो गई, यू शेप की ट्यूब है और अगर उसमें सेम फ्लूइड है तो वो प्रेशर आपका कैंसिल हो जाता है। समझ रहे हो मेरी बात को? देखो मैंने पिछले केस में बताया था कि अगर आपके पास इस तरीके की कोई ट्यूब है यू शेप में और यहाँ सेम फ्लूइड अगर दोनों में भरा हुआ है तो बेटा यहाँ वाला प्रेशर इस प्रेशर के बराबर होता है, तो आप उसे कैंसिल भी कर सकते हो, वो खत्म हो जाता है, वो पिछली वीडियो में मैंने बताया था। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का प्रेशर खत्म हो गया, इसीलिए हमने इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का प्रेशर निकाला, ये इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का प्रेशर निकाला जो हमने ये लिखा है माइनस में ऊपर की तरफ।
फिर यहाँ से यहाँ आते समय यहाँ वाला जो प्रेशर होगा बेटा, ये पूरा प्रेशर यहाँ तक वही रहेगा, ठीक है, क्योंकि यूट्यूब है अगेन इन्वर्टेड यूट्यूब की शेप है तो प्रेशर कैंसिल हो जाएगा, वो यहाँ वाला और यहाँ वाला। यहाँ पहुँचे तो यहाँ से हम नीचे की तरफ जा रहे हैं, तो बेटा नीचे की तरफ जाएँगे तो अगेन आपका प्रेशर पॉजिटिव, तो वो हमने ये लिखा। अब आपको पता है सेम फ्लूइड है, यहाँ पे जो फ्लूइड है वही फ्लूइड यहाँ पे है, देखो तो जो यहाँ प्रेशर होगा बेटा वही प्रेशर तो यहाँ पे होगा, तो जितना प्रेशर पूरा ये था यहाँ तक वही प्रेशर यहाँ पे इसके बराबर हुआ, प्लस आपके पास पी ए आ गया। तो पूरी वैल्यू काट कर you will get your answer 4 centimetre, you will get your answer 4 centimetre. So I hope आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। अब आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट यहाँ से ले सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा लगा होगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, आपके पेपर में आ सकता है, इसको एक बार आपने अच्छे से सॉल्व करके देख लेना। अब इसके बाद हम चलते हैं एक बहुत ही और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन की तरफ। फ्लूइड मैकेनिक्स का ही एक क्वेश्चन है कि अगर आपके पास कोई एक, अ, ट्यूब है जो कि Zig Zag मैनर में है तो उसमें आप कैसे प्रेशर को फाइंड आउट कर सकते हैं। चलिए उसकी डायग्राम को ड्रॉ करते हैं और फिर उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स अब लेते हैं Zig Zag Tube का एक क्वेश्चन और इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो आपकी स्क्रीन पे आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा और उसकी same figure as it is मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। तो क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा है, find out pressures at point A and B. आपको क्वेश्चन में ए पॉइंट और ये वाला देखिए, ये आपका ए पॉइंट है, ठीक है, ए पॉइंट पर और बी पॉइंट पर प्रेशर निकालना है और साथ ही में, uh, also find the angle theta, uh, and a zigzag tube open at N, N point से ये ट्यूब आपकी क्या है, ओपन है, ये आपका एम पॉइंट है, तो आपका एन पॉइंट जो है बेटा वो यहाँ पे दिया हुआ है, ये आपका एन पॉइंट है, ठीक है। यहाँ से दोनों तरफ से जो ट्यूब है आपकी ओपन है और इसमें जो लिक्विड की डेंसिटीज है वो अलग दे रखी है, रो वन रो टू रो थ्री, तो वो मैं ले चुका हूँ इसमें, ठीक है। तो आपको दो चीज़ें निकालनी है, एक तो आपको प्रेशर निकालना है और बी पॉइंट पर, उसके बाद आपको यहाँ से थीटा एंगल जो है वो फाइंड आउट करना है। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ से आपको क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। तो देखिए क्या करेंगे सबसे पहले, अब चलिए स्टार्ट करते हैं ज़रा। देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या क्या पूछा, उसने पूछा ए पे प्रेशर बताओ और बी पे प्रेशर बताओ, ठीक है। अब देखिए जरा इस क्वेश्चन में अगर मैं आपको यहाँ से इस ट्यूब को हम देखना शुरू करेंगे तो ये ट्यूब इस तरह, इस तरफ से ऐसे लाई कर रही है और थीटा एंगल पर ये हॉरिजॉन्टल के साथ है ऊपर को, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले काम क्या करते हैं कि अगर मुझे ए पॉइंट का प्रेशर निकालना तो मुझे पता है ये ट्यूब अगर ओपन है तो यहाँ से कुछ ना कुछ एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे लग रहा होगा, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर इस तरफ से लग रहा होगा, तो यानी कि इसमें हम क्या लिख सकते हैं कि आपके पास जो ए पॉइंट का प्रेशर है पी ऑफ ए वो बराबर होगा पी ए टी एम या फिर पी ए। अब देखो आप इधर से ऊपर की तरफ जा रहे हो, ऊपर की तरफ प्रेशर हमेशा नेगेटिव लेते हैं हम, लेकिन हम हमेशा वर्टिकल हाइट को कंसीडर करते हैं, इस हाइट को कंसीडर नहीं करेंगे, तो वर्टिकल हाइट तो सीधी होगी। तो अगर आपके पास ये एल है और ये थीटा एंगल बना रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ, तो बेटा this component should be your L sine theta, and this component should be your L cos theta. ये आपको पता है ना, देखो अगर एल आपके पास ऐसे है और वो हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल बना रहा है तो बेटा ये वाला कंपोनेंट कितना हो जाता है, L cos theta and this component is L sine theta. इतनी बात आपको क्लियर है बेटा, ठीक है। ये आपको चीज़ें पता हैं, ठीक है, ये आपको चीज़ें पता है, ये आप पढ़ चुके हैं पहले, ठीक है। तो ये चीज़ें हम यहाँ से कर देख चुके हैं पहले। देखिए अब आपको पता है अगर ये एल साइन थीटा तो बेटा ये हाइट भी कितनी हो जाएगी, एल साइन थीटा, मतलब इसमें जो मैं वर्टिकल हाइट लेने वाला हूँ वो मैं एल साइन थीटा लूंगा। तो बेटा P A plus P A plus साथ में आपके पास इस तरफ से इस तरफ कौन सा प्रेशर लगेगा, रो जी एच प्रेशर, लेकिन वो सॉरी वो नेगेटिव में लगेगा क्योंकि ऊपर की तरफ जा रहे हो तो माइनस आ जाएगा यहाँ पे। माइनस के बाद बेटा क्या लोगे आप, रो, रो कितनी बेटा density, rho one and your G की वैल्यू कितनी है बेटा, जी की वैल्यू जी ही रहेगी, लेकिन साथ में ऊपर की तरफ हाइट कितनी है, एल साइन थीटा। तो बेटा फर्स्ट तो आपके पास ये बन गया P A minus rho one G L sine theta. अब हम ए पॉइंट पर आ चुके हैं, अब बी पॉइंट पर प्रेशर चेक करते हैं तो बेटा पी बी आपके पास क्या हो जाएगा, बेटा देखो पी बी, अगर मैं यहाँ पे प्रेशर देखूँ, यहाँ पे दो तरीके से प्रेशर लग रहा है, एक प्रेशर तो यहाँ से लग रहा है और एक प्रेशर यहाँ से लग रहा है, इस वजह से लग रहा है, और एक इस वाली पाइप की वजह से लग रहा है, इस वाली ट्यूब की और इस वाली ट्यूब की वजह से दो तरफ से प्रेशर लग रहा है। तो बेटा बी पॉइंट पर प्रेशर पहले इस तरफ से चेक करें तो यहाँ पे एक तो प्रेशर ए का है, देखो ए वाले पॉइंट का जो प्रेशर होगा जो आपने ये निकाला है, एक तो वो वाला प्रेशर लग रहा है यहाँ पे, तो हम कह सकते हैं यहाँ पे एक तो पी ए प्रेशर लग रहा है और प्लस नीचे की तरफ आप आ रहे हो, ये नीचे की तरफ जा रहे हो तो नीचे की तरफ इस फ्लूइड की वजह से प्रेशर लग रहा है, इस कॉलम की वजह से प्रेशर लग रहा है, तो नीचे की तरफ वर्टिकल हाइट कितनी बेटा, एल साइन थीटा। बेटा नीचे की तरफ वर्टिकल हाइट कितनी, एल साइन थीटा, तो एल साइन थीटा नीचे की तरफ और यहाँ से लिक्विड की डेंसिटी रो थ्री है, तो आप लिख सकते हो बेटा नीचे की तरफ प्लस में लोगे प्रेशर तो प्लस आ गया, अब क्या आ जाएगा रो थ्री और जी और साथ में एल साइन थीटा। क्लियर है बात। अब सिमिलरली पीबी पे जो प्रेशर बेटा एक और तरफ से लग रहा है, इस तरफ से, तो बेटा इस तरफ से प्रेशर कितना लग रहा होगा इस पे, देखो इस तरफ से कितना प्रेशर लगेगा आप देखते हैं जरा। तो देखो यहां से यहां से यहां तक का प्रेशर कितना होगा, तो आपको पता है कि ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर है बेटा, कितना है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया। अब, अब क्या करें भाई, अब बेटा ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया तो नीचे की तरफ आप आ रहे हो तो प्रेशर प्लस में लोगे और यहां से रो टू डेंसिटी है तो आप बोलोगे प्लस में रो टू योर जी, लेकिन बेटा अब आपके पास क्या दे रखा है, एच हाइट दे रखी है, क्या दे रखी है, एच हाइट दे रखी है, तो ये वाली हाइट एच हो जाएगी, तो आप बोलोगे rho two G H is your answer. तो क्या करेंगे देखो अब मेरे को पीबी की दो वैल्यूज मिल रही हैं, एक तो ये वाली इसको नंबर वन मान लो और एक आपके पास टू वाली वैल्यू मिल रही है, इन दोनों को कंपेयर कर सकते हैं, कंपेयर करनी पड़ेगी भाई, ठीक है। तो आप क्या कंपेयर कर दोगे दोनों को, तो P A plus rho three G L sine theta बराबर हो जाएगा बेटा P A T M atmospheric pressure, या इसको पी ए भी मान सकते हो आप, अगर ऊपर पी ए माना है तो इसको पी ए मान के चलते हैं, P A plus rho two G H, ठीक है। अब देखो यहाँ से एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है आपके पास वो पी ए है, और ये पी ए कौन सा प्रेशर है बेटा, ये पी ए, ये वाला पी ए पी है। तो क्या हम इस पी ए की वैल्यू यहाँ पुट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो बेटा पी ए की वैल्यू कितनी है, P A minus rho one G L sine theta. मैंने इस पी ए की वैल्यू यहाँ पुट कर दी इस पी ए में, ठीक है, इस पी ए में ये पूरे पी ए की वैल्यू यहाँ से उठाकर यहाँ डाल दी, ठीक है। तो P A minus P one G P sorry P A minus rho one G L sine theta, और यहाँ से प्लस आ जाएगा rho three G L sine theta, which should be equal to बेटा, which should be equal to your, मैं आगे इसके बाद नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये इक्वल टू के बाद यहाँ आ जाएगा P A plus rho two बेटा G H, rho two G H. बेटा पी ए से पी ए तो कैंसिल हो जाएगा, दोनों तरफ सेम प्लस प्लस साइन में है, और उसके बाद ये है rho one G L sine theta और rho three G L sine theta. क्या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो rho three G L sine theta minus rho one G L sine theta which should be equal to rho two G H. बेटा rho three G L sine theta मेरे पास ये आया, ये प्लस में था इसको आगे लिख दो, ये माइनस में इसको इधर लिख दो, और रो टू जी एच आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए आपको निकालना है कि आपको साइन थीटा निकालना है, तो जरा देखते हैं कुछ वैल्यू जो है, देखो जी दोनों तरफ है तो जी कॉमन लेकर आप काट सकते हो दोनों तरफ, बिल्कुल काट सकते हैं भाई, ठीक है। अब हम यहाँ से क्या ले सकते हैं, मेरे पास एल वैल्यू और साइन थीटा कॉमन आ रहा है, तो आप लिख सकते हो L sine theta into rho three minus rho one which is equal to rho two H which is equals to rho two H. तो बेटा एल साइन आपको क्या निकालना है, साइन थीटा निकालना है, तो आप लिख सकते हैं sine theta is equals to rho two H upon rho three minus rho one, rho three minus rho one into L. So बेटा this is your final answer है। Hence in this way you can find the sine theta और you can find your theta angle. तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो कैसे किया हमने, हमने इस तरफ दोनों जगह प्रेशर चेक किया, पी ए पे तो चलो इस वजह से प्रेशर लग रहा था, लेकिन पी बी पे इस वाले ट्यूब की वजह से और इस वाले ट्यूब के दोनों का प्रेशर यहाँ पे लग रहा था। हम दोनों को कंबाइन करके हमने इन दोनों क्वेश्चन को इक्वेट कर कर यहाँ पे पी ए की वैल्यू डाल दी, और वैल्यू डालकर हमें जो आंसर मिला है वो मिला है sine theta equal to rho two H upon rho three minus rho one into L. So question में हमसे ए और बी का प्रेशर पूछा था, वो भी हमने निकाल दिया भाई। ए का प्रेशर ये आ गया आपके पास पूरा, और बी का प्रेशर दो केसेस में आ रहा है, एक तो ये वाला और एक तो ये वाला, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऐसे क्वेश्चंस को डील कर सकते हैं। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you so much.